Hello everyone, आज की हमारी कहानी The Lost Child इस यह कहानी एक छोटे बच्चे की कहानी है जो अपने पैरेंट्स के साथ एक मेले में जाता है और यह मेला बसंत्रितों में लगाया गया था और जब वो लोग सक्री सक्री गलियों की चाया से बाहर निकल करके जा रहे थे मेला देखने तो उसमें कुछ लोग पैदल जा रहे थे, कुछ घोडों पर बैठे हुए थे, कुछ लोग बांस की बनी हुई छोटी चकड़ा गाडियों में बैठे हुए थे इसे हम बैल गाड़ी भी कहते हैं, बैल गाड़ी के पीछे एक कार्ट जो होती है, उसमें बैट करके जा रहे थे, जो बैम्बू से बने हुई होती है, यहाँ पर एक छोटा सा लड़का है, जो अपने पिता के साथ और माताजी के साथ मेला देखने जाता है, उसके पैरेंट जो हैं उसे कहते हैं, आओ बच्चे आओ, लेकिन वह जब मेला देखने जा रहा होता है, तो उसे काफी सारे टॉइस दिखाई देते हैं, खिलोने देखते हैं, जिने देख करके वह फैसिनेटेड हो जाता है, यानि उसे बहुत अच्छा लगता है खिलोनों को देखना, फ और वह बार बार उन खिलोनों को पीछे मुड़ करके देखता रहता है, फिर वह अपनी इच्छा बताता है कि I want that toy, मुझे तो वह खिलोना चाहिए, लेकिन वह खिलोना उसे मिलता नहीं है, बलकि बदले में उसके जो उसे रेड आइड जो आँखें हैं अपने पापा की वो दिखाई देती हैं, उसके फादर की जो लाल लाल आँखे थी जैसी कि हमेशा उन की रहा करती थी, His mother melted by the free speed of the day was gender and giving him her finger to hold, उसकी मा उसे उंगली पकाड करके कहती है, देखो बच्चे तुम्हारे सामने क्या है, वह पिंगलते हुए पीले सोने की भाती फूलों का पीला सरसू का खेट था, उसकी मम्मी ने जो उसे खेट दिखाया, वह एक पीली सरसू का खेट था, जो काफी दूर-दूर तक फैला हुआ था, उस खेट में बड़ी वाली मक्यों का एक जुंड जो था, वह वहाँ पर उसने देखा, जो उसके जुंड की जो मक्यां थी, उसके पंक बैंगनी कलर के थे, और वह जुंड हलचल कर रहा था, इधर-उथर वो मक्यां चल रही थी, किसी अकेली काली मक्यी या तितली, ये सब मिलकर के फूलों वाले शहद की तलाश में थे, बच्चे ने देखा हवा में और उनका पीछा किया, जब तक कि उन में से एक अपने पंखों को शांत करके आराम से जब तक नहीं बैट जाती, वह उनको पकड़ने की कोशिश करने लग जाता, और, and he would try to catch it और हमेशा इसे पकड़ने के लिए कोशिश करता, but it would go fluttering, flapping up in the air, लेकिन वह मक्यी क्या करती, आराम से उपर flutter कर जाती, अपने पंखों को फड़ फड़ा करके उपर हवा में उड़ जाया करती, when he had almost caught it in his hands, और उसे लगता कि उसमें पकड़ ही लिया, लेकिन तब तक उतो वह मक्यी हवा में उड़ जाती थी, फिर उसकी मा उसे कहती है, आओ बच्चे आओ, आब आज चलते हैं, और वह अपने पेरेश के पीछे पीछे भाग करके चला जाता है, लेकिन जल्दी फिसे रुख जाता है, और ढूप का वह मजा लेना चाहता है, फिर से उसके पेरेंट्स कहते हैं, कम चाइंड कम, और फिर वह जब उसके कुएं के कोनों पर उसके माता-पिता उसे दिखाई देते हैं, बैठे वे, भाग करके वह वहाँ चला जाता है, जैसे ही वह जुंड में दाखिल होता है, तो नन्ने फूलों की बोचार बच्चों पर पड़ती है, और उसके पैरेंट्स को भूल कर भाएं, अपने हाथ में जो उसके फूल गिर रहे हैं, फूलों की पंखडियां, जो पैटल्स गिर रही होती हैं, उन्हें इकठा करने में लग जाता है, परंतु यह क्या, उसे एक डव की आवाज सुनाई देती है, और उसकी कूकू की आवाज उसे सुनाई देती है, और जो फूल थे उसके हाथ में वो गेव जाते हैं जैसे उसे फाक्ता की आवाज सुनाई देती है तो चिलाते चिलाते वह अपने माता पिछा के पीछे पीछे दोड़ करके चला जाता है फिर से उसके पापा मुमी कहते हैं कि आओ बच्चे आओ उन्होंने बच्चे को पुकारा और जो कि अब जंगली अठखेलिया कर रहा है और करते हुए बरगद के व्रश के आसपास दोड़ रहा था जंगली अठखेलिया यानि जो पेर होता है बरगद का उसके चारों तरफ दोड़ दोड़ कर वह खेल रहा था और वे उसे गोद में उठा करके भीडी घुमावदार पकडंडी पर चल पड़े पकडंडी क्या होती है शोटी स्ट्रीट होती है जिस पर वो चले जाते हैं और यह है जो रास्ता था मेले में जाने का यह सर्सो के खेत के रास्ते के बीच से ओकर के जाता था जो उन्हें मेले पर लेकर के गया जब वे गाउं के पास पहुँचे तो बच्चा बहुत सारी पकडंडियों को देख सकता था यानि स्ट्रीट्स थी काफी सारी और फुटपार्स थे वहाँ पर जो जहां पर लोगों की काफी भीड थी क्योंकि आप जानते हो कि मेले में बहुत सारी भीड होती है और converging to the whirlpool of the fair और पूरा एक जुंड बना हुआ था मेले में जैसे वलपूल होता है या भवर जिसे हम बोलते हैं वो सब शोर, शराबा और ऐसा मेले का बड़ा उसे आगशित कर रहा था ये सब फैसिनेटेड हो रहा था मेले को देख करके A street meets sailor hawk तभी मिठाई बेचने बाले की आवाज आई जो ये कह रहा था गुलाब जामूल, रसगुलाब परफी और जलेबी At the corner of the entrance and a crowd placed round his counter at the foot of an architecture of many colored streets decorated with leaves of silver and cold और वहाँ पर जो मिठाईयां थी, उन्हें काफी सजाया गया था, उन पर वर्क लगाया गया था Leagues of silver यानि वर्क होता है, चांदी से बनता है, जो पन्नी चढ़ा दी जाती है, मिठाई को सुन्दर दिखाने के लिए सभी मिठाईयों पर वह सुन्दर तरीके से उसके सजावट की गई थी I want that वर्फी, मुझे वर्फी चाहिए, उसके मुझे पानी आ गया और वहें उसने थीरे से, स्लोली मर मर यानि थीरे से वहें बढ़ बढ़ाया But he half knew as he begged that his plea would not be hated because his parents would say he was greedy उसे पता था, उसके parents उसे greedy कहेंगे, लालची कहेंगे इसलिए उसकी बात को कोई भी नहीं सुनेगा, और उसे मिठाई नहीं मिलेगी इसलिए एक बार उसने जब मिठाई मांगी, तो फिर वह चुपचा बिना इंजार की आगे चला गया क्योंकि बह जानता था, कि मिठाई उसे मिलने वाली नहीं है तभी उसे एक फूल वाले की आवाज सुनाई देती है, गुल मोहर की माला, गुल मोहर की माला तब बच्चा बिना विरोध के उसकी तरफ भी अकशित हो जाता है, फिर से वह फैसिनिट हो जाता है अब भी उसे पता है, कि उसके पैरेंस उसे माला लेने नहीं देंगे इसलिए फिर से वह चुक्चा बिना वेट किये, बिना अंसर का वेट किये, मूवड हो जाता है, मूव कर जाता है तभी एक उसे वेक्ती दिखता है, जो बास लिए खड़ा है, और उस पर पीले, लाल, हरे सभी कलर्स के यलो, रेड, ग्रीन, पर्पल, बलून्स जो हैं, उसे दिखाई देते हैं और उसे ये सब रैंबो कलर के दिखते हैं, तो उसे फिर से मन में आ जाती है, कि ये सभी मैं खरीद लूँ, लेकिन बट ही वेल न्यूँ, उसे पता था, कि his parents पुड नेवर बाई हिम, उसे कभी वी ये खरीद कर नहीं दिया जाएगा, तो फिर वह है, आगे बढ़ जाता है, और उसको फिर से गुबारों को छोड़ करके, आगे जब चलता है, तो उसे एक सपेरा, बीन बजाते हुए दिखाई देता है, जिसकी बास्केट में एक स्नेक होता है, और कुंडली मार करके बढ़ बर्ठवा होता है, और उसने अपना सांप उठा रखा है, आपको पता है कि सांप के कान नहीं होते हैं, जो दिखाई नहीं देते हैं, तब वह सपेरे के पास जाता है, लेकिन, बंपर एक गोल जुलाा उसे दिखाई देता है, और जो दिखाई देता है, वहाँ पर एक गोल जूला उसे दिखाई देता है और जो था round about था यानि लगवाग गोल सा था men, women and children वहाँ पर काफी सारे उसे बच्चे women and men दिखाई दिये और वो सब जूल रहे थे, हस रहे थे और उनको उस बच्चे ने देखा, तब ही उसका मन किया कि मुझे भी घूमना है और उसने अपने parents को कहा कि मैं जूलना चाहता लेकिन उसे no reply, महा से भी no reply मिलता है फिर he turned to look at his parents, अपने माता पिता को देखने के लिए मुड़ा लेकिन वो वहाँ उसे दिखाई नहीं देते हैं, लेकिन वह इदर उदर देखता है तो उसे कोई भी दिखाई नहीं देता है और इस प्रकाश से वह रोने लग जाता है उन्हें लग जाता है और छिलाने लग जाता है mother father और उसकी आँखों से आसु आ जाते हैं उसका चेहरा विल्कुल डर करके लाल हो जाता है पैंस टिकन हो जाता है और वह इदर पहले एक तरफ भागता है फिर दूसरी तरफ भागता है चारों तरफ वह जाता है इदर उदर अपने parents को ढूंडने लग जाता है और फिर एक तेजवाज में रोने लग जाता है और इस तरह से उसकी पीली पगड़ी खुल जाती है उसके कपड़े जो हैं मिट्टी से भी सन जाते है and clothes became muddy यानि उसके कपड़ों पर काफी मिट्टी लग जाती है वह काफी देर तक इदर भागता रहता है डर से और उसके मन में काफी डर होता है वह काफी घबराया हुआ होता है और थोड़ी दूर पर उसे एक हरी कलर की घास दिखाई देती है और उसे दिखता है कि उसकी जो रोरोकर दुंदली आखे होगी थी वहाँ पर उसे एक man and woman दिखाई देते हैं जो दोनों बात करे होते हैं उसने चमकीले पीले जो उसके कपड़े थे उसके टुकड़ों के बीच में से ध्यान से देखने का वहाँ पर भी वह कोशिश करता है लेकिन उसके father और mother उसको दिखाई नहीं देते हैं वे लोग बिना बज़े हसते और बाते करते वे लगते थे केवल हसने और बोलने के लिए यानि कि वो दोनों केवल मजाग कर रहे थे लेकिन वहाँ पर भी उसे अपने parents नहीं मिलते हैं वहाँ जल्दी से भाग जाता है और एक बार एक मंदित की तरफ काफी सारी उसे भीड दिखाई देती है crowding उसे दिखाई देती है और वहाँ पर बहुत ज़्यादा भीड थी हर हिस्से पर उसे भीड दिखाई देती है but he ran to people's legs लेकिन वो लोगों की भीड के बीच में से भागता है थोड़ थोड़ा रोता रहता है mother father near the entrance to the temple however the crowd became very thick जहाँ पर बहुत ज़्यादा भीड हो जाती है एक बार रोते रोते वेड बहुत ज़्यादा भीड में चला गया जाता है एक दुसरे को धका देती थी लोग जो थे कुछ व्यक्ति जो थे बहुत भारी भरकम थे उनकी आखे चंकीली और ड्रावनी थी वो बहुत मोटे भी थे विचारा बच्चा जो था उनके बीच में से धक्का मुक्की करता हुआ आगे जाने की कोशिश करता है और उनकी जो जंगली हलचल थी उससे वैटक कर खाता है और उनके पैरों के नीचे कुछला भी वह जा सकता था यदि वह अपनी आवाज जोर से नहीं लगाता पिता जी माता जी एक व्यक्ति जो भीड में आगे बढ़ रहा था उससे उसकी चीक सुनाई दी और उसने बहुत मुश्किल से जुक करके उस बच्चे को उठा लिया अपनी बढ़ों में उपर उठा लेता है और कुछता है कि बच्चे तुम यहां कैसे आए वो कहता है यहां पर तुम कैसे आए चाइल्ड बच्चे ने पूछा जब वह भीर से बिल्कुल अलग हुआ बच्चे अब पहले से जादा रो रहा था और चिला रहा था कि मुझे मा और पिताजी चाहिए जो परसन था उसने जिसने बच्चे को उठाया था वहां पर चला जाता है जहां पर सपेरा बीन बजा रहा था उस अच्छे संगीत को सुनो वो कहता है कि यह जो सपेरा बीन बजा रहा है तुम इसे सुन लो लेकिन बच्चे को वह बहुत बुरा लगता है उस music को सुनना उसे बहुत बुरा लगता है और फिर वह चिलाता है कि I want my mother, I want my father मुझे मेरी माँ चाहिए, मुझे मेरे पिताजी चाहिए फिर उसे गुबारे के पास ले जाता है लेकिन आप उसे गुबारे भी अच्छी नहीं लग रहे है वह व्यक्ति हर चीज के पास उसे ले करके जाता है जो पहले उसे बहुत पसंदा रहे थी जिससे कि आपको कहाने के शुरू में मैंने बताया कि हर चीज पर उसका मन था, फैसिनेटेड था वो लेकिन अब जब वो खोड़ चुका है, उसके parents उसके पास नहीं है तो वह कुछ भी लेना नहीं चाहता है अब वह unknown जो person है, अब उसे गुबारों के पास लेकर जाता है और कहता है कि क्या तुम ये लेना चाहते हो लेकिन अब उसे ये अच्छे नहीं लगते हैं और वह मना कर देता है और वह कहता है कि मुझे तो मेरे I want my mother, I want my father रख्ती अभी भी बच्चे को खुश करने के लिए गेट के पास ले जाता है जहांपर फूल वाला बैठा था फ्लोवर सेलर जो था, वो बैठा हुआ था और कहता है, look, can you smell those nice flowers? child, क्या तुमको इन फूलों में अच्छी खुश्बू आ रही है? तब बच्चे को बिल्कुल भी उसमें कोई इंट्रेस्ट नहीं होता है और वह बास्केट से बिल्कुल दूर हो जाता है और सौब करता हुआ, सौबिं करता है, सौबिं करता है सौब करता है और कहता है, कि मुझे I want my mother, I want my father मुझे तो मेरे माता पिता ही चाहिए तिंकिंग टू हुमा, इस डिस तंसुलीट चार्ज बाई गिफ्ट ओफ सीज उस दुखी बच्चे को मिठाई दे करके खुश करने की बात सोचते वे वह इंसान उसे कहां पर ले कर के जाता है, एक मिठाई के काौंटर पर ले कर के जाता है और कहता है कि तुम इंगे से कौण सी स्वीट लेना चाहोगे उनसी मिठाई आप लेना पसंद करोगे यानि कि वो sobbing करता रहता है लेकिन मिठाई पर उसका कोई थ्यान नहीं होता है और कहता है कि I want my mother, I want my father इस तरह से मेले में खो जने वाले बच्चे की यह कहानी है जो मुल्क राज आनंद ने लिखी है यदि आपको इस कहानी से संबंदित कोई भी प्रेश्ण हो तो आप मुझे जरूर कमेंट सेक्षन में पूछ सकते हो नेक्स्ट वीडियो के लिए त्यार रहे हैं थेंक्यू फॉर वाचिंग